हेलो दोस्तों तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए पोहे से बना हुआ कम ऑयल, कम समय और कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट जो झटपट बन करके तैयार होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसके आगे इडली ढोकला भी आपको फीका लगेगा और कम ऑयल में बन करके तैयार हुआ है तो ये गर्मियों के लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है ये। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है आधा कप पोहा। पोहा आप कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो, और इसको अच्छे से साफ़ कर लें। मिक्सर जार में डाल करके इसका हम पाउडर बना लेंगे इस तरह से, और इसको हम कप में वापस डाल देते हैं। तो ये आधा कप के करीब है हमारा। अब इसको हम बड़े जार में डालेंगे, जिसमें हम सेक वगैरह बनाते हैं, वही जार हम लेंगे। और अब इसमें हम डाल देंगे एक कप बारीक वाली सूजी। हमने आधा कप पोहा लिया है, एक कप सूजी लेंगे यहाँ पर। और साथ ही यहाँ पर हम ऐड कर देंगे एक कप फ्रेश दही। दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं लेना है, एकदम ताज़ा दही हमें लेना है। और अब इसी कप से नाप करके हम डाल देंगे डेढ़ कप पानी। तो यहाँ पर हमें किसी भी कटोरी या कप से नाप करके मात्रा लेनी है। अब इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से ये ठीक हो गया है, आप देख सकते हैं अच्छे से पिस गया है। इसको बाउल में हम निकाल लेंगे और थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं। और अब इसको हमें मिक्स कर लेना है। इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं रखना है, इसको हमें थिक कंसिस्टेंसी में रखना है। तो बढ़िया से इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं। और अब यहाँ पर हम ऐड कर देंगे दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को हमने इस तरह से कूट करके ले लिया है और इसको हम इसमें डाल देते हैं। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग मिला देंगे एक चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच यहाँ पर ऑयल मिला देंगे, जिससे कि हमारा जो ब्रेकफास्ट है एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी बनेगा, बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब इन्हें हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से एक मिनट। तो जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट, जिससे कि हमारा नाश्ता स्पॉन्जी बनेगा। थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि ये एक्टिवेट हो जाएगा और अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसकी जगह पर मीठा सोडा भी ले सकते हैं। और इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे कि ये लाइट हो जाएगा। एयर बबल्स अच्छे से इसमें मिक्स हो गए हैं और बैटर हमारा रेडी हो गया है। इसको हम साइड में रख देते हैं। इसको स्टीम करने के लिए हम कोई भी बर्तन ले लेंगे। तो इस तरह से कोई भी केक टिन ले लें या फिर थाली ले लें और उसको अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसमें हम बैटर को डाल देते हैं। और इसको हमें ऊपर तक नहीं भरना है, आधा भरना है। अच्छे से टैप करके इसको हम स्टीम कर लेंगे। यहाँ पर हमने गैस पर पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम डाल देते हैं एक स्टैंड और उसके ऊपर हम इस तरह से बर्तन रख देंगे जिसमें हमें स्टीम करना है और ऊपर से कवर कर देंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम करेंगे और 15 से 20 मिनट अच्छे से इसको स्टीम कर लेंगे। 15 मिनट के बाद इसको हम चेक करेंगे तो ये देखिए इस तरह से नाइफ़ ले लेंगे या फिर कोई भी टूथपिक और बीच में डाल करके चेक करेंगे। अच्छे से स्टीम हो गया है। इसको हम ठंडा कर लेते हैं बाहर निकाल के। तो 15 से 20 मिनट में ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसको डीमोल्ड करेंगे। ये साइड अपने आप ही छोड़ने लग जाएगा। ये देखिए अच्छे से स्टीम हो गया है और जब बढ़िया से ठंडा हो जाए उसके बाद ही हम डीमोल्ड करेंगे इसको। बहुत ही बढ़िया से निकलेगा ये। अगर आप इसको गरम गरम में डीमोल्ड करेंगे तो ये चिपक भी जाएगा और अच्छे से कटेगा भी नहीं। तो इस तरह से हम इसको ठंडा होने के बाद निकालेंगे। तो बहुत ही स्पॉन्जी और जालीदार बना है, देख सकते हैं ना, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो गया है। और अब इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो मन चाहे आकार में आप इसको कट कर लें। तो इसको हम पिज़्ज़ा के शेप में कट कर लेंगे, जो देखने में भी अच्छा लगेगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें घंटों गैस पर खड़े होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही जल्दी बनता है ये। तो ये देखिए कितना स्पॉन्जी बना है, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हुआ है। अंदर से भी बहुत ही जालीदार बना है, आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हुआ है। तो इसी तरह से आप भी बनाइए, आपका नाश्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब इस पर हम तड़का लगा लेंगे, जिससे कि इसका टेस्ट दोगुना हो जाएगा। तो तड़का पैन में दो चम्मच ऑयल गरम करेंगे, आधा चम्मच डालेंगे धुली हुई उड़द की दाल, आधा चम्मच डालेंगे साबुत जीरा, आधा चम्मच डाल देंगे यहाँ पर हम सरसों दाना और बढ़िया से चटका लेंगे। और साथ ही यहाँ पर ऐड कर देंगे आठ से दस करी पत्ते और बढ़िया से इसको हमें चटका लेना है। हमारा तड़का बन करके तैयार हो गया है। अब नाश्ते के ऊपर अच्छे से इसको हम स्प्रेड कर लेंगे। तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा एक एक चम्मच डालते जाएँगे, बढ़िया से इसको फैला लेंगे। इस तरह से बहुत ही बढ़िया बनता है ये और जल्दी बनता है। तो ये देखिए बन करके तैयार हो गया है हमारा बहुत ही टेस्टी यमी ब्रेकफास्ट। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गर्मियों में आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अगर एक ही तरह से पोहा बना करके खा करके बोर हो गए हैं तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। और आप इसे नारियल की चटनी या फिर मूंगफली की चटनी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही बढ़िया लगता है ये खाने में। तो आपको ये गर्मियों की स्पेशल रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए थैंक यू.